Now we will talk about injury prevention, कि हम इंजरी को किस तरह से प्रिवेंट कर सकते हैं बच्चों के बीच में। देखिए, उनको चोट लगनी ही लगनी है, बच्चों ने खेलना है, भागना दौड़ना है और सारा दिन वो कुछ ना कुछ करते रहते हैं और उनको चोटें लग सकती हैं, लेकिन हम उनके इस चोट लगने के प्रोसेस को किस तरह से कम कर सकते हैं। अब देखिए, unintentional injuries, specially those involving motor vehicles, pose the greatest threat to the lives of young children. देखिए, घरों में बच्चे को कम चोट लगती है, जब घर से वो बाहर निकलता है और जब वो बच्चे बाईसाइकिल पे, ट्राई साइकिल पे, वैन पे जा रहे होते हैं तो वहाँ उनको चोट लगने के ज़्यादा जो है वो मतलब इम्कानात होते हैं। Their inability to जज time, distance and speed accurately contributes to many injuries, especially those resulting from falls as a pedestrian or while riding on a bike. अब देखिए, बात यह है, बच्चा छोटा है, उसको नहीं पता कि कितनी स्पेस मेरे लिए काफ़ी रहेगी, किस रफ्तार से मुझे चलना है या क्या करना है। चूँकि अभी उनके डिसीशंस में जो उनकी स्पेशियल क्वालिटीज़ या सेंसेस हैं वो अभी वीक हैं, ना उनको ये समझ आती है कि जो हम करने जा रहे हैं इसके नताइज क्या निकल सकते हैं। अभी आप कुछ तस्वीरों में देख रहे होंगे कि बच्चे, छोटे बच्चे जो हैं वो हर चीज़ मुंह में डालते हैं। तो अब वो कोई ऐसी भी चीज़ें हों, आपने कई ऐसे टॉयज़ देखे होंगे जिसके ऊपर लिखा होता है चोकिंग हैजर्ड्स, कि अगर बच्चा इसको निगल लेगा या निगलना चाहेगा तो उसकी सांस बंद हो जाएगी। कुछ जैसे बच्चे घरों में जो दराज है, जो अलमारी है या कोई मेज़ है, तो उसके ऊपर चढ़ने की कोशिश करते हैं, क्लाइंबिंग का उनको शौक़ होता है। फिर वो वहाँ से जब चढ़ते हैं तो ज़रूरी नहीं कि वो संभल के एक साइड पे खड़े हो जाएं, बल्कि वो वहाँ से फिसल के गिर सकते हैं। फिर आपने देखा है कि माँ चूँकि काफ़ी देर चूल्हे के इर्द गिर्द होती है, किचन में होती है, तो वहाँ वो यूटेंसिल्स के साथ खेलना शुरू कर देते हैं। चूल्हे के करीब चूँकि माँ है, चूल्हे के पास आते हैं, कभी वो ओवन का जो बटन है वो बंद कर देते हैं, कभी उसको खोलते हैं, तो गैस की लीकेज के भी प्रॉब्लम हो सकते हैं। खुदा न खास्ता अगर उसके ऊपर कोई तेल है या आग है या दूध उबल रहा है या पानी उबल रहा है तो वो उनके ऊपर स्पिल्ट कर सकता है। अब ये बड़ी ख़तरनाक सिचुएशंस हैं। तो बेहतर ये है कि बच्चों को ऐसी जगहों से ही दूर रखा जाए, ऐसी जगहों पे जहाँ पे इस तरह के ख़तरात हैं या आग जल रही है या चीज़ें उबल रही हैं, वहाँ उनका आना जो है वो ममनू होना चाहिए। और जब बच्चे समटाइम्स आपने देखा होगा कि दराजें खोल खोल के उसमें से चीज़ें निकाल के या मुंह में डाल रहे हैं या उनको ऑपरेट कर रहे हैं, वहाँ पे ब्लेड भी हो सकता है, छुरी भी हो सकती है, शार्प एजेस वाली चीज़ें हो सकती हैं, जिनको जब वो छेड़ते हैं, निकालते हैं तो उनके हाथ जो हैं वो ज़ख्मी हो सकते हैं। तो ये वो सारी चीज़ें हैं कि अगर हम एहतियात रखें, मतलब अगर आपका बच्चा दो साल का है तो कम अज़ कम दराजें या तो इतनी ऊंची हों कि उसके हाथ तक उसकी पहुंच ही ना हो, या या फिर उसके अंदर जो चीज़ें पड़ी हैं वो इतनी यानी सेफ़ हों, उनके अंदर कोई शार्प एजेस ना हो कि वो अगर उनको निकाल भी लेता है, पकड़ भी लेता है तो उसको कोई नुकसान ना पहुँचे।
Uh, vigorous physical activity should be an essential part of every child's day. It has a positive effect on children's growth, mental health, weight management, and behavior problems by relieving excess energy, stress and boredom. देखिए, अगली चीज़ जो हम प्रिवेंशन के सिलसिले में कर सकते हैं वो वो ये है कि हम बच्चों को फिज़िकल मूवमेंट की इजाज़त दें, लेकिन वो सेफ़ प्लेसेस पे हो, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। हम ये नहीं कह सकते कि अगर हम इंजरी से बचना चाहते हैं तो बच्चा मूव ही नहीं करेगा या वो कहीं खेलेगा नहीं, क्योंकि ये वो फिज़िकल ग्रोथ उनकी इसी मतलब मूवमेंट से होनी है, उनकी मेंटल हेल्थ भी इसी से होनी है, और फिर उनके जो जज्बाती नशोनुमा है वो भी इसी से होनी, क्योंकि उनके अंदर एक एक्स्ट्रा एनर्जी होती है। वो एनर्जी जब वो भागते दौड़ते हैं तो वो बाहर निकलती है, उससे बोर्डम भी कम होती है, उनका मेंटल स्ट्रेस भी कम होता है। आपका क्या ख्याल है कि बच्चों को मेंटल स्ट्रेस नहीं होता क्योंकि वो ज़्यादा सोचते नहीं? ऐसा नहीं है। शुरू से ही बच्चों बच्चे जज्बाती तौर पर, बल्कि आपने देखा होगा कि ज़रा सी अगर कॉन्फ्लिक्ट कोई हो जाती किसी बच्चे के साथ या बड़े के साथ तो तेज़ी से और ऊंची आवाज़ से रोते हैं, जिसका मतलब ये है कि वो तो अभी इमोशनली ज़्यादा वल्नरेबल हैं, उनके जज्बात तो अभी नाजुक भी हैं और अभी नासमझी है तो वो उसको कंट्रोल भी नहीं कर पाते। लेकिन खेल एक ऐसी चीज़ है सेफ़ जगह पे जिससे वो अपने जज्बात को कंट्रोल कर सकते हैं। तो आप उनको इंजरी से बचाने के लिए महफूज खेल जो है उसका मौका फराहम करेंगे। Teachers should review classroom schedules and look for ways to incorporate more physical activity into daily routines. Current guidelines recommend that children get a minimum of 60 minutes of moderate aerobic activity each day. तो 60 मिनट का जो आपका खेल है वो तो हर बच्चे के लिए ज़रूरी है, कम अज़ कम। ज़रूरी नहीं कि एक ही वक्त में हो, मुख्तलिफ मौक़ों पे वो खेल ये खेल सकता है। तो अब हम ये कह रहे हैं कि हमने उनकी आगे भी हम कुछ हमारी मॉड्यूल्स हैं वो आप ज़रूर देखिएगा, उसमें हम ये देखते हैं कि इंजरी को किस तरह से प्रिवेंट किया जा सकता है। मतलब उसका ये है कि हम बच्चों को खेल से रोक कर इंजरी को प्रिवेंट नहीं करेंगे, बल्कि हम ऐसे मुख्तलिफ इकदामात करेंगे और ये देखेंगे कि बच्चे असल में करते क्या हैं और जो जो एक्टिविटीज़ वो करते हैं उनको किस तरह से हम कंट्रोल कर सकते हैं कि उनका नुकसान कम से कम हो और वो इंजरीज़ कम से कम हों।